Good morning students, welcome to commerce classes. Today we will discuss about aids and auxiliary to trade. आज का जो टॉपिक्स है वो है auxiliary to trade. Trade क्या था हम प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके थे। Sale and purchase of goods and services card क्या कहलाता था, trade कहलाता था। और ये किस बेस पे होनी चाहिए थी, रेगुलर बेस के ऊपर होनी चाहिए थी। जो आज का जो टॉपिक है auxiliary to trade. Auxiliary to trade होता क्या है, कॉमर्स के दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है trade प्लस दूसरा होता है auxiliary to trade. इन दोनों चीज़ों को मिला के क्या बनता था, कॉमर्स बनता था। Trade हम पिछले वीडियो के अंदर पढ़ चुके हैं। आज हम आज हम स्टडी करेंगे auxiliary to trade. Auxiliary to trade होता क्या है, activity which make trade, buying and selling of goods easy. वो एक्टिविटीज जो buying and selling of goods यानी कि trade को ईजी बनाए, वो क्या कहलाती हैं, auxiliary to trade. क्या कहलाती हैं, auxiliary to trade. These help in removing various hindrances of trade which arise in production and distribution of goods. ये जो वो auxiliary to trade होते हैं, ये क्या करते हैं, बिजनेस के अंदर, सेल और परचेज के अंदर आने वाली हर एक प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन देते हैं, हर एक प्रॉब्लम्स को सोल्व आउट करते हैं, उन्हें दूर करने का काम करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे ट्रांसपोर्टेशन की होती है कि भी किस तरीके से auxiliary to trade के अंदर क्या आता है, जैसे ट्रांसपोर्टेशन आ गया। ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है कि भी गुड्स को मूव करना एक प्लेस से दूसरी प्लेस के अंदर। अब ऐसा तो होता नहीं कि भी जिस जिस प्लेस पे गुड्स की प्रोडक्शन होती है उसी पर प्लेस पे उसका कंजम्पशन होती है। और इसके बीच में क्या होता है, टाइम गैप आता है कि भी आज प्रोडक्शन होगी, यूज़ क्या होती है, यूज़ क्या होती है कहीं दूसरे प्लेस पे होती है। तो गुड्स को एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे पहुंचाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत होती है और इस फैसिलिटी को प्रोवाइड कौन करता है, कॉमर्स करता है, यानी कि auxiliary to trade के अंदर आती है। ये क्या होते हैं, हेल्प करती है trade को क्या करते हैं, ईजी बनाने में। Auxiliary to trade को वन बाय वन करके हम क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। फर्स्ट आता है ट्रांसपोर्टेशन एंड communication. क्या है, ट्रांसपोर्टेशन एंड communication. ट्रांसपोर्टेशन होता क्या है, goods produced at one place consumed in different part of country. जो गुड्स होती है उसकी जो प्रोडक्शन होती है एक प्लेस पे होती है और कंजम्पशन क्या होती है, डिफरेंट पार्ट ऑफ कंट्री होता है। जैसे कि टी, टी है जो प्रोड्यूस कहाँ होती है, असम और दार्जिलिंग में। कहाँ पे प्रोड्यूस होती है टी, असम और दार्जिलिंग में। बट जो इसकी कंजम्पशन है ऑल ओवर इंडिया या ऑल ओवर कंट्री होती है। जो टी है इसकी प्रोडक्शन कहाँ पे होती है, असम और दार्जिलिंग में, और जो इसकी कंजम्पशन है वो क्या होती है, all over all over India होती है। So transportation help in removing hindrances of place by movement of raw material, labour, goods from one place to another place. इसीलिए हम क्या कहते हैं कि भी जो ट्रांसपोर्टेशन है हेल्प करता है गुड्स को, लेबर को या अदर किसी थिंग्स को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाने में। तो ये क्या हो गया, जो trade के अंदर आने वाली प्रॉब्लम्स है जो उसको सोल्व करने में ट्रांसपोर्टेशन हेल्प कर रहा है। यानी कि ट्रांसपोर्टेशन क्या है, पार्ट ऑफ auxiliary to trade है। सेकंड है communication. क्या है? communication. communication के अंदर क्या आता है? It also help in exchange of information between producer, consumer and traders. ये क्या करते हैं, कम्युनिकेशंस के अंदर हेल्प करते हैं जो इंफॉर्मेशंस होती है रिगार्डिंग टू trade हो गया, कंज्यूमर हो गया, क्रेडिटर हो गए, डेबिटर हो गए, इनसे रिगार्डिंग इंफॉर्मेशंस को एक दूसरे के साथ शेयर करने में हेल्प करती है, ताकि जो trade के अंदर आने वाले डिफरेंट टाइप की प्रॉब्लम्स हैं उनका सोल्यूशन किया जा सके। इसके जो एग्जाम्पल है जैसे टेलीफोन सर्विसेज हो गए। टेलीफोन सर्विसेज के अंदर क्या होता है कि भी हम एक जगह पे बैठ के कहीं पे भी दूसरे प्लेस पे अपनी इंफॉर्मेशंस को ऑन द स्पॉट क्या कर सकते हैं, सेंड कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि भी हमारा जो communication का communication होती है, जो गैप होता है communication का, वो वो क्या होता है, दूर हो जाता है। इससे trade क्या होता है, ईजी होता है। इंटरनेट, और इंटरनेट के थ्रू तो आज के टाइम में trade को क्या है, बहुत बड़े वाइडर प्लेस प्लेस पे ले गया है इंटरनेट। इंटरनेट के थ्रू क्या है, बहुत सी इन्फॉर्मेशन हमें एक जगह पे बैठे ही मिल जाती है। यानी कि trade से रिगार्डिंग जो भी प्रॉब्लम्स है इन्फॉर्मेशन की, उसे दूर करने में कौन हेल्प करता है, communication हेल्प करती है। आज का जो टॉपिक था वो ख़त्म हुआ। Thank you, have a nice day.